आजकल जो मुख्यमंत्री महोदय के बयान आ रहे हैं, बड़े हास्यास्पद हैं। कल गलोड में एक जनसभा में उन्होंने कहा कि वो दुकान मिल गई है जहाँ से अटैची खरीदे गए थे। और मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि इतने दिन हो गए, अभी तक आप जो है वो साक्ष्य जो हैं उनको जनता के सामने नहीं रख पाए। आप गलोड गए, बहुत विशाल जनसभा वहाँ आपकी रखी हुई थी, 500 कुर्सी थी, उसके बाद 200 रह गई, उसके बाद 50 और उठा ली। वही गलोड जहाँ का आपने कॉलेज आते ही डिनोटिफाई कर दिया था। ऐसे ही प्रदेश के अन्य कई संस्थान आपने आते ही बंद कर दिए जो कि पूर्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने खोले थे, और द्वेष भावना से काम करना शुरू कर दिया। राज्यसभा चुनाव के बाद एक एफआईआर शिमला में दर्ज होती है बालूगंज थाना में, और आनन फानन में एफआईआर दर्ज करने वाले, जिनको कि आप अपना बड़ा विश्वास पात्र मानते हैं, एसपी शिमला, उस एफआईआर में पहला नाम लिखते हैं आशीष शर्मा, आयु तीस, तीस वर्ष, जो कि विधायक हमीरपुर के हैं। दूसरे व्यक्ति राकेश शर्मा, आयु तीस वर्ष, जो कि रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं, चैतन्य शर्मा के पिता हैं। और शिकायतकर्ता संजय अवस्थी, माननीय सीपीएस, और उनका आगे धर्म रिलीजन का जो खाना है उसमें क्या लिखते हैं, ज्यू, यहूदी। मैं एफआईआर आज सबके साथ आपके साथ साझा कर रहा हूँ। अगर इसी तरह से जाली एफआईआर होती रहेंगी और जनता के सामने जा कर के मुख्यमंत्री आरोप प्रत्यारोप करते रहेंगे तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से ये प्रदेश चल रहा है, कितने कमज़ोर नेतृत्व के हाथों में ये प्रदेश है। और आप पिछले सात दिनों से सेरा रेस्ट हाउस में बैठे हुए हैं। राजेंद्र राणा और इंद्रदत्त लखनपाल के खिलाफ बोलते हैं। आठ किलोमीटर पर सुजानपुर है, आठ किलोमीटर पर जो है वो इंद्रदत्त लखनपाल जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वहाँ पर जा कर के जनता के बीच में जाइए। लेकिन वहाँ भी आपने कई स्कूल बंद किए हैं, कई संस्थान बंद किए हैं, और लोग तो वहाँ के भी आपका इंतज़ार कर रहे हैं कि आप कब आएंगे। इस तरह की परिस्थितियाँ प्रदेश के अंदर जो बनाई हैं, उसका भुगतान जो है, जो पंद्रह महीने में परिस्थितियाँ बनी हैं, कांग्रेस पार्टी को इस प्रदेश की जनता को देना होगा और ख़ास तौर पर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को देना होगा, क्योंकि नेतृत्व आपके हाथों में था।